हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। हमारे इस चैनल पर UP polytechnic entrance exam preparation 2022 group E one एवं ई टू के लिए Physics की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, जिसके क्रम में हमने Physics के दो महत्वपूर्ण अध्यायों का अध्ययन विस्तृत एवं मजेदार तरीके से कर लिया है। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक नए अध्याय जिसका की नाम है विमीय विश्लेषण। इंग्लिश में बात करें तो dimensional analysis. मैं बता दूं, प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से ये अध्याय अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस अध्याय से लगभग प्रत्येक प्रतियोगी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। इसलिए देखिए नीचे लिखा भी हुआ है इंपॉर्टेंट फॉर एंट्रेंस एग्जाम। ठीक है, अब हम इस अध्याय के अंतर्गत किन किन शीर्षकों का अध्ययन कर करेंगे तो चलिए एक बार हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे भैया कि किसी भौतिक राशि की बीमाएं क्या है। ठीक है, और अंत में हम देखेंगे विमीय सूत्र किसे कहते हैं। ये जो टॉपिक है विमीय सूत्र डायमेंशनल फार्मूला, ये इंपॉर्टेंट है, यहीं से प्रतियोगी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले चलिए हम देख लेते हैं कि किसी भौतिक राशि की बीमाएं क्या है। यह शीर्षक पढ़ने से पहले आइए हम कुछ अन्य अति महत्वपूर्ण बिंदुओं पर नजर डाल लेते हैं। तो दिख रहा होगा आप सभी के स्क्रीन पर व्युत्पन्न मात्रकों द्वारा व्यक्त होने वाली सभी भौतिक राशियां। कहने का मतलब जितनी भी भौतिक राशियां हैं वो व्युत्पन्न मात्रकों द्वारा व्यक्त की जाती हैं। ठीक है, अब व्युत्पन्न मात्रक क्या है भैया? तो ये मैंने Physics के प्रथम अध्याय जिसका की नाम है मात्रक तथा मापन के अंतर्गत बता दिया है। ठीक है, आप जाकर देख सकते हैं। ये सात मूल राशियों के संयोजन द्वारा प्रस्तुत की जा सकती हैं। जितनी भी भौतिक राशियां हैं वो व्युत्पन्न मात्रकों द्वारा व्यक्त तो होती हैं, लेकिन सात मूल राशियों के संयोजन द्वारा प्रस्तुत की जा सकती हैं। ये सात मूल राशियां इस भौतिक संसार की सात बीमाएं कहलाती हैं, जिन्हें गुरु कोष्टक इंग्लिश में बात करें तो स्क्वायर ब्रैकेट्स के साथ प्रदर्शित करते हैं। ये सात बीमाएं निम्न प्रकार हैं। कौन-कौन है, आइए हम एक एक कर जान लेते हैं। तो सबसे पहली बीमा है द्रव्यमान की बीमा, इसे कैपिटल एम से गुरु कोष्टक के साथ प्रदर्शित करते हैं। दूसरी बीमा है लंबाई की बीमा, इसे कैपिटल एल से गुरु कोष्टक के साथ प्रदर्शित करते हैं। तीसरी बीमा है समय की बीमा, इसे कैपिटल टी से गुरु कोष्टक के साथ प्रदर्शित करते हैं। चौथी बीमा है वैद्युत धारा की बीमा, इसे कैपिटल ए से गुरु कोष्टक के साथ प्रदर्शित करते हैं।
पांचवी बीमा है ताप की बीमा, इसे कैपिटल के से गुरु कोष्टक के साथ प्रदर्शित करते हैं। छठी बीमा क्या है भैया? ज्योति तीव्रता की बीमा, ठीक है, इसे स्मॉल सी डी यानी सी डी से गुरु कोष्टक के साथ प्रदर्शित करते हैं। और सातवीं एवं अंतिम बीमा है पदार्थ की मात्रा की बीमा, इसे स्मॉल एम ओ एल यानी मोल से गुरु कोष्टक के साथ प्रदर्शित करते हैं। लेकिन मैं बता दूं ऊपर की जो तीन बीमा है यानी द्रव्यमान की बीमा, लंबाई की बीमा, समय की बीमा, यह याद होना जरूरी है, क्योंकि जब हम किसी भी भौतिक राशि का विमीय सूत्र लिखेंगे तो वहां पर इनकी जरूरत हमें पड़ेगी। तो हमें क्या याद रखना जरूरी है? हमें यह याद रखना जरूरी है कि द्रव्यमान की बीमा को हम किससे प्रदर्शित करते हैं, लंबाई की बीमा को किससे प्रदर्शित करते हैं और समय की बीमा को किससे प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, अब हम जान लेते हैं भैया किसी भौतिक राशि की बीमाएं क्या है। ठीक है, तो किसी भौतिक राशि की बीमाएं वे घातें हैं जो उसके मात्रकों यानी भौतिक राशि के मात्रकों को व्यक्त करने के लिए मूल मात्रकों पर चढ़ाई जाती हैं। जैसे उदाहरण के लिए व्युत्पन्न राशि बल के लिए बल बराबर हम क्या जानते हैं, द्रव्यमान गुणित त्वरण। अब हम बल का मात्रक निकालेंगे तो बल का मात्रक बराबर द्रव्यमान का मात्रक गुणित त्वरण का मात्रक। अब द्रव्यमान का मात्रक हम जानते हैं किग्रा होता है, गुणित त्वरण का मात्रक हम जानते हैं मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, ये हमने कक्षा नौ में पढ़ लिया है। अब देखिए, अब बल का मात्रक बराबर क्या हो गया, किग्रा मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। लेकिन बल जो है ये भौतिक राशि है। अब इसको हमने मात्रक के रूप में व्यक्त किया तो मूल मात्रकों, इसके मूल मात्रकों पर कुछ घातें चढ़ाई गईं, जैसे किग्रा पर एक, मीटर पर एक और सेकंड पर ऋण दो घात। ये ही बल भौतिक राशि की बीमाएं हैं। ठीक है, यही परिभाषा में लिखा हुआ है, हमने ऊपर बता दिया। I hope clear हो गया होगा कि किसी भौतिक राशि की बीमाएं क्या है। अब देखिए आगे हम देखते हैं, इस प्रकार बल का मात्रक व्यक्त करने के लिए द्रव्यमान के मात्रक किग्रा पर, वही बात कह रहा है, एक घात, लंबाई के मात्रक मीटर पर एक घात, समय के मात्रक सेकंड पर ऋण दो घात चढ़ाई गई है। अतः बल की द्रव्यमान में बीमा प्लस एक यानी एम पर पावर वन, लंबाई में बीमा प्लस एक यानी एल पर पावर वन तथा समय में बीमा माइनस टू यानी टी पर पावर माइनस टू है। अतः बल की बीमाएं क्या है, बल की बीमाएं हैं एम पर पावर वन, एल पर पावर वन और टी पर पावर माइनस टू या फिर एम एल टी स्क्वायर है। ठीक है, I hope आप सभी समझ गए होंगे कि किसी भौतिक राशि की बीमाएं क्या है।
अब जो अंतिम टॉपिक है भैया, विमीय सूत्र। क्या? विमीय सूत्र। अब ये है क्या, समझ लेते हैं विमीय सूत्र। और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं बता दे रहा हूं आप सभी लोग अभी नोट कर लीजिए दिमाग में। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, किसके लिए? For entrance exam, for any entrance exam, ठीक है, किसी भी प्रतियोगी परीक्षा के लिए ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंग्लिश में बात करें तो इसे हम डायमेंशनल फार्मूला कहते हैं। अब ये है क्या, तो चलिए हम समझ लेते हैं और अंत में बताऊंगा कि यहां से किस प्रकार के कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं प्रतियोगी परीक्षा में। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि भौतिक राशि का विमीय सूत्र क्या है। तो किसी भौतिक राशि का विमीय सूत्र वह व्यंजक है जो प्रदर्शित करता है, क्या प्रदर्शित करता है कि उस भौतिक राशि में किस मूल राशि की कितनी विमाएं हैं। यदि किसी भौतिक राशि की द्रव्यमान में विमा ए, लंबाई में विमा बी तथा समय में विमा सी हो, तब इस भौतिक राशि का विमीय सूत्र एम पर पावर ए, एल पर पावर बी और टी पर पावर सी होगा। नहीं समझ पाए, उदाहरण के माध्यम से आइए समझते हैं। जैसे आयतन का विमीय सूत्र तो यहाँ पे दे दिया है, पर निकाला कैसे है? तो सबसे पहले इसने पता किया, क्या पता किया कि आयतन बराबर होता क्या है। तो आयतन बराबर होता है लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई, ठीक है। अब तीनों का मात्रक क्या होता है? तो तीनों का मात्रक होता है मीटर। और लंबाई की बीमा क्या होती है? तो लंबाई की बीमा होती है भैया कैपिटल एल, यानी capital L into capital L into capital L. तीनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा? एल पर पावर थ्री। अब आप लोग सोचेंगे कि एम पर पावर जीरो और टी पर पावर जीरो कैसे आ गया है यहाँ पे आयतन के विमीय सूत्र में। तो मैं बता दूं, जब किसी भौतिक राशि के मात्रक में द्रव्यमान और समय ना दिया हो तो आप वहां पर द्रव्यमान और समय की बीमा पर जीरो घात लगाकर लिख सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है उस भौतिक राशि के विमीय सूत्र में। अब अगले भौतिक राशि का विमीय सूत्र हम देखते हैं। अगले भौतिक राशि का विमीय सूत्र है यम पर पावर वन, एल पर पावर वन और टी पर पावर माइनस टू। अब ये भैया कैसे लिख दिया है? तो इसने सबसे पहले पता किया कि बल बराबर होता क्या है। तो बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणित त्वरण, ठीक है। अब द्रव्यमान की बीमा क्या होती है? तो द्रव्यमान की बीमा को हम एम से यानी कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, इसलिए यहाँ पे लिख दिया है एम पर पावर वन। अब जो त्वरण है, तो त्वरण का सबसे पहले इसने मात्रक पता किया, तो त्वरण का मात्रक क्या होता है? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब जो मीटर है ये किस भौतिक राशि किस मूल राशि का मात्रक है? तो लंबाई का। अब लंबाई की बीमा क्या है? तो लंबाई की बीमा है कैपिटल एल, इसलिए यहाँ पे इसने लिख दिया है एल पर पावर वन। अब देखिए सेकेंड स्क्वायर यानी सेकेंड दो बार है, ठीक है, और सेकंड जो है वो किस मूल राशि का मात्रक है? तो सेकंड समय मूल राशि का मात्रक है। अब समय की बीमा क्या है? तो हमने ऊपर पढ़ लिया कैपिटल टी, इसलिए यहाँ पे इसने लिख दिया है टी पर पावर माइनस टू, इसलिए यहाँ पे इसने लिखा है बल का विमीय सूत्र बराबर एम पर पावर वन, एल पर पावर वन और टी पर पावर माइनस टू, ठीक है। I hope समझ गए होंगे कि किसी भौतिक राशि का विमीय सूत्र क्या है, इसे कैसे निकालेंगे। तो किसी भौतिक राशि का विमीय सूत्र निकालने से पहले मैं बता दूं, आपको उस भौतिक राशि का सूत्र पता होना चाहिए कि बल बराबर क्या होता है। जैसे कोई भौतिक राशि बल है तो बल बराबर क्या होता है, आयतन बराबर क्या होता है, कार्य बराबर क्या होता है, वेग बराबर क्या होता है। जब उसका आप मात्रक जान जाएंगे, सूत्र जान जाएंगे, तो आप उस भौतिक राशि का विमीय सूत्र आसानी से निकाल लेंगे। आप एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे, आपको निकालना आ जाएगा किसी भी भौतिक राशि का विमीय सूत्र, ठीक है। अब मैं अंत में बता दूं कि इस शीर्षक यानी विमीय सूत्र से, डायमेंशनल फार्मूला से एंट्रेंस एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न आते हैं, ठीक है, किस प्रकार के प्रश्न आते हैं। तो प्रश्न ऐसे दे देगा कि बल का विमीय सूत्र है और चार विकल्प दे देगा, जिसमें एक विकल्प ये दे देगा क्या, यम पर पावर वन, एल पर पावर वन और टी पर पावर माइनस टू, तो यही विकल्प सही होगा, ठीक है। तो आप यही विकल्प कैसे, सही विकल्प कैसे लगाएंगे, जब आपको पता होगा किसी भौतिक राशि का विमीय सूत्र निकालना। अब कैसे पता होगा, जब आपको उस भौतिक राशि से संबंधित कोई सूत्र पता होगा, जैसे बल बराबर द्रव्यमान गुणित त्वरण। तो हमने यहाँ पे आज की क्लास में आसानी से निकाल लिया कि बल का विमीय सूत्र बराबर एम पर पावर वन, एल पर पावर वन और टी पर power minus two. I hope समझ में आ, आ गया होगा आप सभी को कि बल किसी भी भौतिक राशि का विमीय सूत्र कैसे निकालते हैं। आप एक दो बार प्रैक्टिस कीजिएगा, आपको किसी भी भौतिक राशि का विमीय सूत्र निकालना आ जाएगा। और ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, आप अभी दिमाग में नोट कर लीजिए। यहाँ से प्रश्न हर वर्ष लगभग प्रत्येक प्रतियोगी परीक्षा में आते हैं, चाहे वो बोर्ड एग्जाम हो या फिर एंट्रेंस एग्जाम हो। ठीक है, आज का क्लास बस यहीं तक। आज का जो चैप्टर था वो छोटा था लेकिन इंपॉर्टेंट चैप्टर था। यहाँ से मैं एक बार फिर से बता दूं, प्रतियोगी परीक्षा में प्रश्न जरूर आते हैं, सो आप इस शीर्षक का बेहतरीन तरीके से अभ्यास कर लीजिएगा प्रतियोगी परीक्षा में बैठने से पहले। आज का क्लास कैसा लगा, समझ में आया कि नहीं समझ में आया, कमेंट बॉक्स में नीचे जरूर बताइएगा। यदि समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर जाइएगा और हमारे चैनल के माध्यम से UP polytechnic entrance exam preparation 2022 group E one एवं ई टू के लिए Physics की तैयारी करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशंस के माध्यम से हमारी सारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। मिलते हैं Physics के नए अध्याय के साथ। जय हिंद।